So hello friends, welcome to Gaurav economic classes. हम लोग नेक्स्ट लेक्चर आज से स्टार्ट करेंगे और लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैंने प्लेलिस्ट बना दी है क्लास ट्वेल्थ मैक्रो इकोनॉमिक्स के नेम से, उसमें आप जाइए, सारे आपके जो भी टॉपिक्स हैं, जो भी लाइन बाय लाइन है, सारे पढ़े हुए हैं। और दूसरी बात, अगर इन लेक्चर्स के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है triple eight one nine eight eight three one seven, इसमें आप मुझे मैसेज करिए, मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी आपको रिप्लाई कर दूं। ठीक है, तो लास्ट में हमने यहाँ तक पढ़ा था, हम लोगों ने यहाँ तक डोमे ये लास्ट अपना, और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे, यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ा था, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे conversion of domestic income and into national income. देखिए, मैंने पिछले भी आपको टॉपिक में बताया था, पिछले भी लेक्चर में आपको बताया था मैंने कि domestic income में मेन फोकस किस में रहता है, डोमेस्टिक टेरिटरी में। डोमेस्टिक टेरिटरी, डोमेस्टिक टेरिटरी क्या होती है, जहाँ की हमारे गुड्स, हमारे लोग, हमारी कैपिटल सर्कुलेट कर सकती है फ्रीली। कोई अगर यूएस एम्बेसी अगर इंडिया में है तो वहाँ हमारी चीज़ें नहीं सर्कुलेट कर सकती फ्रीली, बट अगर कोई इंडियन एम्बेसी पाकिस्तान या भूटान या नेपाल कहीं भी है तो वहाँ हमारी चीज़ें आराम से जा सकती हैं, हमारे लोग आराम से जा सकते हैं, तो वो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर काउंट होगी। डोमेस्टिक टेरिटरी और क्या-क्या होते हैं अभी हम लोग आराम से देखेंगे, पूरी एक लिस्ट है उसकी, आराम से पूरा देखेंगे। और इन लेक्चर्स के बीच में मैंने अपने नोट्स भी ऐड कर दिए हैं, तो वो भी हम लोग आराम से देखेंगे। अब domestic income तो हम लोग समझ गए, domestic income क्या होता है। Domestic income is the sum total of factor income. Factor income क्या होती है, जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं प्रोड्यूसर सेक्टर को, तो उसके बाद जो उनको पैसा मिलता है वो फैक्टर इनकम में काउंट होता है। ठीक है, तो domestic income is the sum total of factor income. Factor income मतलब compensation of employees, rent, interest और प्रॉफिट। ठीक है, तो domestic income किसका सम टोटल है, फैक्टर इनकम का, जो कि कहां अर्न करी गई हो, जो कि अर्न करी गई हो डोमेस्टिक टेरिटरी में। हमेशा ध्यान रखिएगा, domestic income में मेन फोकस होता है डोमेस्टिक टेरिटरी में, और national income में मेन फोकस रहता है normalresident में। तो domestic income is the sum total of factor income earned in a domestic territory whether by the resident और बाय the non resident. ठीक है, ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा, domestic income में मेन फोकस है डोमेस्टिक टेरिटरी में, और डोमेस्टिक टेरिटरी में कौन पैसा अर्न कर रहा है, रेसिडेंट या नॉन रेसिडेंट, उससे मतलब नहीं है। मेन मतलब है कि पैसा डोमेस्टिक टेरिटरी में हो रहा हो या इकोनॉमिक टेरिटरी में पैसा अर्न करा जा रहा हो। बट national income में हमारा जो पैसा अर्न कर रहा हो वो बंदा normalresident होना चाहिए। normalresident में मेन फोकस होता है वेदर वो डोमेस्टिक टेरिटरी में कर रहा हो या आउटसाइड द डोमेस्टिक टेरिटरी कर रहा हो। ठीक है, और मैंने आपको एक और बात बताई थी, जब हम लोग डोमेस्टिक टू नेशनल जाते हैं, जब हम लोग डोमेस्टिक टू नेशनल जाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, डोमेस्टिक से नेशनल जाने जाते हैं जब हम, तो प्लस NFIA करते हैं। क्या करते हैं, प्लस NFIA। ठीक है, तो प्लस NFIA क्यों करते हैं, देखिए डोमेस्टिक इनकम में हम पैसा इंक्लूड करते हैं जो कि हमारे डोमेस्टिक टेरिटरी में इनकम करी जा रही है, बट हम आउटसाइड द डोमेस्टिक टेरिटरी पैसा इंक्लूड नहीं करते हैं। ठीक है, बट national income में क्या होता है, national income में आउटसाइड द डोमेस्टिक टेरिटरी वाला पैसा भी इंक्लूड होता है। तभी हम लोग जब, जब, जब हम लोग डोमेस्टिक इनकम से national income जाते हैं तो प्लस NFIA करते हैं। NFIA मतलब होता है net factor income from abroad, मतलब कि फैक्टर इनकम बाहर से कितनी आई है। और नेट अगर फैक्टर इनकम का आप, आपको अगर नेट निकालना है तो आप एक सिंपल सा एक काम करिए, फैक्टर इनकम बाहर से कितनी आ रही है माइनस फैक्टर इनकम बाहर कितनी दी जा रही है, इन दोनों को आप माइनस कर दीजिए, आपका net factor income from abroad निकल आएगा, ठीक है ना। तो net factor income from abroad का मैंने पिछले लेक्चर में फॉर्मूला भी बताया था। Net factor income from abroad का फॉर्मूला होता है factor income receive from abroad minus factor income paid to abroad. वही बात है, डोमेस्टिक से नेशनल जा रहे हैं तो प्लस NFIA करेंगे, और नेशनल से अगर हम डोमेस्टिक जा रहे हैं तो माइनस NFIA करेंगे, ठीक है। अब देखिए domestic income and domestic product are identical concept, ये दोनों आइडेंटिकल कॉन्सेप्ट हैं, सेम कॉन्सेप्ट हैं, ठीक है ना। ये दोनों क्या डोमेस्टिक इनकम और domestic product same concept है। देखिए यहाँ लिखा भी है there is no difference, there is no difference between the concept of domestic income and domestic product. Domestic income और domestic product में कोई डिफरेंस नहीं है, ये दोनों आइडेंटिकल कॉन्सेप्ट हैं। Because देखिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर हम कोई प्रोडक्शन करते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं, तो वैल्यू एडिशन होता है कि नहीं होता है। जब हम प्रोडक्शन करते हैं, मान लीजिए दस रुपए की कोई चीज हमने, दस रुपए का रॉ मटेरियल था, उससे हमने बीस रुपए का फिनिश गुड्स बना दिया। दस रुपए का कोई रॉ मटेरियल था, उससे हमने क्या करा, उससे हमने बीस रुपए का कोई सामान बना दिया, तो हमने प्रोडक्शन करा कि नहीं करा। प्रोडक्शन करते रहे हमेशा हमारा क्या होता है, वैल्यू एडिशन होता है। जब भी हम कोई चीज रॉ मटेरियल से कोई भी चीज बनाते हैं तो हमारा क्या होता है, वैल्यू एडिशन होता है। तो वैल्यू एडिशन होने के बाद जो जितना पैसा वैल्यू एडिशन होता है तो फर्म्स क्या करती हैं, उसी वैल्यू एडिशन को उठा के जो उनका रेवेन्यू आया होता है वही उठा के क्या करती हैं, वही उठा के वो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को दे देती हैं as a income, as a payment वो कर देते हैं, ठीक है ना। तो बात यहाँ सिंपल सी है कि because all production is ultimately converted into factor income. बात मैं यहाँ क्या बोल रहा हूँ, ध्यान समझिएगा, पहले प्रोडक्शन होता है, उसके बाद वैल्यू एडिशन होता है, गुड्स में वैल्यू ऐड होती है, और वही वैल्यू एडिशन का पैसा या वही रेवेन्यू का पैसा फर्म्स उठा के एज अ पेमेंट कर देती है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को। तो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के लिए वो क्या हो जाता है, फैक्टर इनकम हो जाता है। तो in the first round the firm produces goods. पहले राउंड में फर्म्स क्या करती हैं, गुड्स प्रोड्यूस करती हैं। और गुड्स किसकी हेल्प से प्रोड्यूस करती हैं, गुड्स प्रोड्यूस करती हैं with the help of factor of production, मतलब लैंड लेबर कैपिटल की हेल्प से हमारा गुड्स प्रोडक्शन करते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है, और फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कहाँ से हायर करे जाते हैं, from the household sector. कहाँ से हायर करे जाते हैं factor of production, from the household sector. Second round में क्या होता है, फर्म डिस्ट्रीब्यूट। अब जो भाई गुड्स प्रोड्यूस कर लिया फर्म्स ने, और गुड्स किसकी हेल्प से प्रोड्यूस करा, from with the help of factor of production. अब जब गुड्स प्रोड्यूस करने के बाद माल बिक गया, जो पैसा आया वो पैसा क्या करते हैं, वो पैसा फर्म हमारी डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। किसको डिस्ट्रीब्यूट कर देती है, जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को क्या कर देती है, डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। जो हाउस होल्ड, हाउस होल्ड सेक्टर ही का तो पार्ट होता है factor of production. Land labour capital entrepreneur कहाँ से आता है, हाउस होल्ड सेक्टर ही से तो आता है। तो बात एक सिंपल सी है कि पहले गुड्स बना, पहले गुड्स बना तो पहले गुड्स किसकी हेल्प से बना? फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की हेल्प से बना। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की हेल्प से बना गुड्स। फिर उसके बाद फर्म्स ने, फर्म जो प्रोड्यूसर ने क्या करा, उन गुड्स को सेल करा। उन गुड्स को सेल करने के बाद उनके पास पैसा आया। पैसा आने के बाद उन्होंने क्या करा, उन्होंने वही पैसा उठा के फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को दे दिया जिनकी हेल्प से उन्होंने प्रोडक्शन करा था, मतलब लैंड लेबर कैपिटल को उठा के वो पैसा दे दिया। अगर लैंड है तो उसे रेंट दिया, लेबर है तो उसे वेजेस दिया, कैपिटल है तो उसे इंटरेस्ट दिया, एंटरप्रेन्योर है तो उसे प्रॉफिट दिया। तो वही बात है कि तभी हम लोग क्या बोलते हैं, तभी हम लोग बोलते हैं कि दस domestic income is obviously equal to domestic product. Domestic income किसके इक्वल है? domestic product के। अगर हमें domestic income के थ्रू national income में जाना है तो हम NFIA को ऐड कर देंगे, या domestic income को हम लोग domestic product भी बोलते हैं, तो domestic product से अगर हमें नेशनल प्रोडक्ट में जाना है तब भी हम NFIA को ऐड कर देंगे। तो domestic income लिखा हो या domestic product लिखा हो बात सेम है, नेशनल प्रोडक्ट लिखा हो या national income लिखा हो बात सेम है, ठीक है ना। तो ये चीज थी, इसको आप एक बार पढ़िएगा। अब देखिए हॉट्स में क्या लिखा है, हॉट्स में सिंपल सी एक बात लिखी है, domestic income और national income में डिफरेंस दिया है। domestic income को मैंने आपको पहले भी बताया था कि domestic income को हम लोग डिनोट करते हैं एनडीपीएफसी से, net domestic product at factor cost. Domestic income को किससे डिनोट करते हैं? एनडीपीएफसी से। और national income को किससे हम डिनोट करते हैं? national income को हम डिनोट करते हैं एनएनपीएफसी से। किससे डिनोट करते हैं? एनएनपीएफसी से, मतलब कि net national product at factor cost से डिनोट करते हैं, ठीक है। एनएनपीएफसी का ये फुल फॉर्म है, net national product at factor cost. बात सिंपल सी मैंने आपको 10 बार बता चुका हूं, domestic income में मेन फोकस रहेगा डोमेस्टिक टेरिटरी में, और national income में मेन फोकस रहेगा किसमें? normalresident में, ठीक है ना। तो domestic income is the sum total of factor income. Factor income कहाँ अर्न करी गई हो? डोमेस्टिक टेरिटरी में, वेदर बाय द resident और बाय द normalresident. और national income में जो फैक्टर इनकम अर्न करी गई हो वो normalresident के थ्रू अर्न करी गई हो, whether in the domestic territory या आउटसाइड द डोमेस्टिक टेरिटरी, ठीक है। domestic income में हम लोग NFIA इंक्लूड नहीं करते हैं, national income को काउंट करते टाइम हम NFIA इंक्लूड करते हैं। NFIA क्या है? Net factor income from abroad. Net factor income from abroad मतलब बाहर से कितना पैसा आया माइनस बाहर से कितना पैसा दिया गया, इन दोनों को अगर हम माइनस कर देंगे तो हमारा net factor income from abroad निकल आता है, ठीक है। मैंने आपको पहले भी फॉर्मूला इसका बताया है। अब हम लोग डिटेल में थोड़ा जानेंगे कि normalresident मतलब होता क्या है। normalresident मैं इतनी देर से बोल रहा हूं और मैंने आपको पहले भी बताया था कि normalresident क्या होता है, बट आ, अभी थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। देखिए normalresident वो बंदा है जो किसी कंट्री में एक साल से ज्यादा रह रहा है और उसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी वहीं लाई कर रहा है, ठीक है। normalresident उस बंदे को बोलते हैं जो इंसान एक कंट्री में एक साल से ज्यादा रह रहा है, लाई कर रहा है, उसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी वहीं लाई कर रहा है, मतलब वो खा भी रहा है, कमा भी रहा है, सब कुछ वहीं कर रहा है। तो देखिए क्या लिखा है, it is not necessarily that normalresident of the country is also citizen. बात यहां बोल रहा है कि जरूरी नहीं है कि नॉर्मल अगर जिस कंट्री का कोई बंदा जैसे है, किसी कंट्री का सिटीजन है, ठीक है, तो जरूरी नहीं है वो वहाँ का normalresident भी हो। मतलब normalresident और सिटीजन दोनों एक साथ नहीं हो सकते हैं। मतलब सिटीजन किसी और कंट्री का भी आदमी हो सकता है और normalresident किसी और कंट्री का भी हो सकता है। मान लीजिए सिटीजन है वो यूएसए का, बट यहाँ एक साल से ज्यादा, अब जैसे आलिया भट्ट है, आलिया भट्ट की सिटीजनशिप कहाँ की है? इंग्लैंड की है, ब्रिटेन की है, बट वो एक साल से ज्यादा यहाँ रह रही, खा रही, कमा रही, इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी उनका लाई यहीं कर रहा है, तो वो यहाँ की क्या बन गई? normalresident बन गई, ठीक है ना। तो सिटीजन होना अलग बात है, normalresident होना अलग बात है, ठीक है ना। अब जैसे अक्षय कुमार है, अक्षय कुमार की सिटीजनशिप कहाँ की है? कनाडा की है, ठीक है। अभी तक केस वगैरह कुछ लोग काफी न्यूज में चलता रहता है, सिटीजनशिप उनकी कहाँ की है? कनाडा की है, बट क्या कहते हैं, बट वो यहाँ कमा रहे हैं, खा, जैसे और कई सारे सिंगर्स आते हैं, जैसे अभी फॉरेनर सिंगर्स आते हैं काफ़ी, तो वो अपनी कंट्री के सिटीजन है, बट वो यहाँ खा रहे हैं, कमा रहे हैं, एक साल से ज़्यादा रह चुके हैं और उनका अर्न भी यहीं कर रहे हैं, तो वो यहाँ के normalresident बन जाएंगे। जो ये, वो यहाँ पैसा कमाएंगे उसमें उनको टैक्स भी देना पड़ेगा, ठीक है ना। अब देखिए normalresident of a country में क्या क्या आता है। सबसे पहली बात, citizen of the country who normally reside in the country and whose centre of economic interest lies in the country. मैं आपको बात बता चुका हूं, जो बंदा एक साल से ज्यादा किसी कंट्री में रह रहा है, उसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी वहीं लाई कर रहा है, तो वो उस कंट्री का normalresident बन गया। दूसरी बात, citizen of other nation whose continue to live in the country beyond a period of 1 year and whose centre of economic interest lies in the country. For example if an Indian living in USA, वही बात है कि अगर कोई इंडियन है वो यूएसए में रह रहा है एक साल से ज्यादा और वो वहां कमा भी रहा है, तो यूएसए का वो क्या बन जाएगा? normalresident बन जाएगा। बट वो इंडिया के सिटीजन रहेगा। जैसे आईआईटी में प्लेसमेंट वगैरह होते हैं, तो आईआईटी में प्लेसमेंट वगैरह होते हैं, हमारे यहाँ के कई सारे इंडियंस वहां जाके यूएसए में काम करने लगते हैं, तो हैं वो सिटीजन कहाँ के? इंडिया के, बट वो यूएसए में एक साल से ज्यादा काम कर रहे हैं, वहां खा रहे हैं, कमा रहे हैं, तो वहां के वो क्या बन जाते हैं? normalresident। Citizen अलग बात है, normalresident अलग बात है, ठीक है ना। अब देखिए नेक्स्ट क्या लिखा है, सिटीजन ऑफ द कंट्री, हाँ थर्ड पॉइंट देखिए, citizen of a country working in international organisation. जैसे हमारी कंट्री का सिटीजन है, citizen of a country working in international organisation, जैसे हमारे कंट्री का कोई सिटीजन है वो आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक वगैरह या फॉरेन एम्बेसीज में काम कर रहा है। For example an Indian working in the World Bank office located in New Delhi would considered as normalresident। तो वही बात है कि अगर कोई इंडियन है और वो वर्ल्ड बैंक के ऑफिस में काम कर रहा है जो कि लोकेटेड है इंडिया में, तो वो भी हमारी कंट्री, वो भी हमारा normalresident काउंट हो जाएगा। देखिए मैं आपको ये सब इतना डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एक्चुअली में क्या होता है, सीबीएसई 2 या 3 नंबर का ये क्वेश्चन दे देती है, ठीक है ना। एबिलिटी जोन मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि सीबीएसई 2 या 3 नंबर का दे देती है हर साल, और उसमें ये बच्चे कर नहीं पाते, नॉर्मली बच्चे नहीं कर पाते क्योंकि इसमें बहुत उनको कंफ्यूजन होता है, ठीक है ना। तो इसके, इससे रिलेटेड मैं क्वेश्चन भी विद इन कमिंग डेज कराऊंगा, तो छोटे से छोटे टॉपिक को पकड़ने का बस यही है, आप लोग आराम से पढ़िए, पूरा कोर्स होगा और बहुत ही आराम से होगा। पहले सबसे पहले मेन मेरा फोकस रहेगा ट्वेल्थ का कोर्स कंप्लीट कराना पूरा मैक्रो इंडियन, बाद में मैं इलेवेंथ में आऊँगा, बट पहले मुझे ट्वेल्थ का कोर्स पूरा कंप्लीट कराना है, ठीक है ना। तो उससे आप लोग निश्चिंत रहिए कि इस कंडीशन में कोर्स हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, कोर्स हम लोगों को बहुत आराम से होगा, ठीक है। अब देखिए fourth point, citizen of a country who are living abroad but not for a period of 1 year and whose center of economic interest lies in their home country. अब देखिए क्या लिखा है, citizen of a country who are living abroad, जो सिटीजन बाहर रह रहे हैं but not for a period exceeding 1 year and whose centre of economic interest lies in the home country. वही बात है कि जैसे कि कोई बाहर जैसे कोई रहने चला गया बट एक साल से ज़्यादा नहीं रह रहा है वो वहाँ, और उसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी उसी होम कंट्री में लाई कर रहा है, ठीक है, तो वो भी हमारा normalresident काउंट करा जाएगा, क्योंकि वो वहाँ एक साल से ज़्यादा नहीं रहा है, ना ही उसका इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी वहाँ वो कमा रहा है, वो ऐसे ही घूमने गया है। तो वही बात लिखी, citizen of the country who are living abroad, वो बाहर रह रहा है बट एक साल से ज़्यादा नहीं रह रहा है, एक साल से ज़्यादा मतलब छुट्टी उट्टी कुछ भी काम से गया है, एक दो महीने के लिए गया है, और वो इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी उसका होम कंट्री में लाई करता है, तो वो हमारा normalresident रहेगा। Border workers or person who cross the border between two or countries daily regularly in order to work in one country are the resident of the country in which they live. वही बात है, हमारे कई सारे इंडियंस नेपाल की बॉर्डर क्रॉस करते हैं रोज, कुछ ना कुछ काम रहता है तो कोई बॉर्डर क्रॉस करते हैं, कोई सामान लाना इधर से उधर, तो वो ऐसा थोड़ी ना उस कंट्री के normalresident बन जाते हैं, वो अभी भी हमारी कंट्री के normalresident हैं। Official, diplomats, member of armed forces of a foreign country are treated as normal con-, resident of the country to which they belong. अब देखिए जैसे क्या कहते हैं कि ऑफिशियल आते हैं, कोई बाहर के ऑफिशियल जैसे यूएन, अ, यूएनओ से कोई ऑफिस, अ, ऑफिसर्स आए हैं, डिप्लोमेट्स आए हैं, मेंबर्स आए हैं, तो वो जैसे एक कंट्री से दूसरी कंट्री ट्रेवल करते हैं तो वो सारे कहाँ के normalresident है, जहाँ जिस कंट्री के वो बिलोंग करते हैं वहीं के वो normalresident है। ऐसा नहीं कि वो लोग यहाँ आ रहे हैं तो वो यहाँ के normalresident बन जाएँगे, वो वहीं के ही normalresident है जिस कंट्री से वो बिलोंग करते हैं। वही यहाँ बात लिखी है कि are treated as normal resident of the country to which they belong and not of the country in which they are employed. मतलब वो काम करने आ रहे हैं तो ऐसा नहीं कि मतलब कि हाँ जैसे अब यूएनओ के ऑफिस इंडिया में भी है, यूएनओ का ऑफिस यूएसए में भी है, तो यूएनओ का ऑफिस में यूएसए से कोई इंडिया आया जैसे कुछ काम पर्पस के लिए, तो ऐसा नहीं कि वो यहाँ का normalresident बन गया, वो वहीं का ही normalresident रहेगा जहां से वो बिलोंग करते हैं, ठीक है। अब देखिए normalresident में क्या-क्या नहीं आता है। normalresident में ये सबसे पहली बात ये नहीं आती है कि the foreigner who visit a country for, जैसे कोई बाहरी बंदा आया ट्रैवल करने के लिए, रिक्रिएशन, छुट्टी उट्टी, हॉलीडेज के लिए, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए, स्टडीज के लिए, कॉन्फ्रेंस वगैरह होती हैं, वो उन सब केसों में वो normalresident नहीं कंसीडर करा जा सकता है। जैसे बाहर से कोई बंदा आ रहा है, इन सब कामों के लिए आ रहा है अगर बंदा, तो वो normalresident नहीं होगा। ऑफिशियल डिप्लोमेट्स आते हैं, मेंबर ऑफ आर्म फोर्स मैंने बता चुका हूँ, जैसे कोई आर्म फोर्सेस का मेंबर आता है जैसे कोई आर्म फोर्स का मेंबर आता है तो वो वहाँ बाहर से यहाँ आया कुछ दिन के लिए, यहाँ, यहाँ ट्रेनिंग पर्पस के लिए, कुछ भी मतलब इतने सारे काम होते हैं। तो ये ऐसा नहीं कि वो यहाँ आया तो क्या कहते हैं यहाँ का normalresident बन गया, ऐसा नहीं। तो ये सब एक्सेप्शनल है, ठीक है। International organisation located in the country, हमारे कंट्री में डब्ल्यू एच ओ का ऑफिस है, हमारे कंट्री में वर्ल्ड बैंक का ऑफिस है, हमारे कंट्री में कई सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का ऑफिस है। तो जो बंदे वहाँ काम कर रहे हैं वो यहाँ के normalresident नहीं हुए। Crew members of foreign vessels, crew members जैसे होते हैं साथ में फॉरेन आते हैं उनके साथ में, तो वो भी सारे हमारे normalresident नहीं होते। Foreigners who are employees of non-resident enterprises and who have come to the country for purpose of installing machine in their, in, in these enterprises. अब वही बात है, कैसे जैसे कोई फॉरेन कंपनी चल रही है, सैमसंग जैसे यहाँ खुल गई, नोकिया जैसे यहाँ खुल गई है, तो यहाँ कोई मशीन वगैरह जैसे फॉरेनर्स आए मशीन लगाने इंस्टॉल करने आए हैं, तो वो थोड़ी ना हुआ कि normalresident में वो काउंट कर दिए जाएँगे, वो नहीं normalresident में काउंट करे जाएँगे, ठीक है ना। तो foreigners who are employees of non resident enterprise, देखिए क्या लिखा है, फॉरेनर बाहरी जो एम्प्लॉयज हैं नॉन रेसिडेंट इंटरप्राइज के, मतलब बाहर की कोई कंपनी है उसमें कोई फॉरेनर अगर आता है and who have to come to the country for the purpose of installing machinery in these enterprises, कोई बाहर की कंपनी है, एमएनसी है, उसमें कोई बाहरी फॉरेनर आता है मशीन लगाने के लिए, तो वो यहाँ का normalresident नहीं माना जाएगा। All these people will be treated as non resident as generally they stay for less than 1 year. इन सब भाई एक साल से कम रहेंगे लोग यहाँ, इसलिए normalresident नहीं माना जाता है। और इनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी यहाँ नहीं लाई कर रहा है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी वहीं लाई कर रहा है जहाँ से लोग आए हैं, ठीक है। अब देखिए, आ, ठीक है, हम लोग नेक्स्ट में अब components of domestic territory next lecture में देखेंगे, कंपोनेंट्स ऑफ डोमेस्टिक टेरिटरी, ठीक है। तो इसको आप पढ़िए, इसको एक, एक लिस्ट बना लीजिए और इसको याद करने की कोशिश करिए, क्योंकि 3 या 4 नंबर का आता है, बट ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम एक एक नंबर को नहीं छोड़ सकते हैं, ठीक है ना। तो थैंक यू वेरी मच। और इसके बाद का नेक्स्ट लेक्चर में, और आप लोग टेंशन ना लीजिए बिल्कुल, कोर्स हमारा बहुत आराम से होगा, थोड़ा थोड़ा पढ़िए, अच्छा पढ़िए और ऐसे ही पढ़ते चले जाइए। इन लेक्चर के रिगार्डिंग अगर कोई आपको प्रॉब्लम होती है तो मेरा व्हाट्सएप नंबर में आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और thank you very much, keep watching Gaurav economic classes.